लाइट बंद करा दिया, लाइट बंद करा दी।
ये वीडियो देखा आपने, ये मध्य प्रदेश का वीडियो है और एक शेड्यूल कास्ट के भीम आर्मी के कार्यकर्ता के घर को बुलडोजर से ढाया जा रहा है। आपको क्या लग रहा था कि सिर्फ मुसलमानों की बारी आएगी? अरे मुसलमान तो एक बहाना है, S C S T O B C असली निशाना है। मुसलमान तो पहले ही पंचर बनाकर खुश है, डॉक्टर की सीट आप ले रहे हैं, इंजीनियरिंग की सीट आप ले रहे हैं, तो निशाना तो S C S T O B C है। और कब तक बचेंगे आप? इसलिए आपकी बारी आ गई है। और धर्म के मामले में भी ये वीडियो देखिए, ये गाजीपुर के मस्जिद की तस्वीर है जहां आतंकी, ये भगवा आतंकियों ने कब्जा कर लिया। सोचिए अगर यही किसी मंदिर पर किसी ने किया होता तो वहां बुलडोजर चल जाता। इन भगवा आतंकियों का कुछ नहीं हुआ क्योंकि इनके आका जो हैं वो सत्ता में बैठे हुए हैं। तो आपको क्या लग रहा है कि सिर्फ मुसलमानों की बारी है? सारनाथ बनारस में भंते चंदिमा को भगवान बुद्ध की पूजा नहीं करने दी गई, तो बारी तो बहुजनों की भी आएगी। अब भगवान बुद्ध का मतलब ये मत कहिए कि दलितों का भगवान। सम्राट अशोक किस धर्म में थे? पेरियार ललई सिंह यादव किस धर्म में थे? सोनेलाल पटेल किस धर्म में थे? राजा प्रसेनजीत किस धर्म में था? राजा मौर्य किस धर्म में थे? घनानंद किस धर्म में थे? सम्राट अशोक किस धर्म में थे? महेंद्र और संघमित्रा कौन सी धर्म में थी? तो इसलिए कह रहा हूं सबकी बारी आएगी। जो ये जो ये जो आप देख रहे हैं ना, आपको जो लगता है कि सिर्फ मुसलमानों की बारी है, मैं फिर कह रहा हूं मुसलमान तो सिर्फ एक बहाना है, असली निशाना तो उनको साथ, खासकर ओबीसी के लोग, वो जान ले 27% जो आप आरक्षण ले रहे हैं, आपके बच्चे जो कलेक्टर एसपी डीएम बन रहे हैं वो ज्यादा दिन तक नहीं चलेगा। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक। वो तमाम बड़ी खबरें जो आपके लिए जरूरी है वो लेकर आता हूं मैं, और उसी कड़ी में आज दूसरी सबसे बड़ी खबर है कि देखिए किस तरह से एक युवा, मैं वीडियो नहीं दिखा सकता, ये नायिका है, 250 किलोमीटर दौड़कर, और कौन होगा इसकी कैटेगरी पता कीजिए। इस देश में सबसे ज्यादा S C S T O B C के युवा देश के लिए जान देना चाहते हैं, वो देश की सेवा करना चाहते हैं और वो कम से कम फौज में नौकरी करना चाहते हैं, लेकिन पिछले सालों से वैकेंसियां बंद है, तो नौकरी मिलेगी कैसे?
एक युवा राजस्थान के जयपुर से 250 किलोमीटर दौड़ के चलाया दिल्ली 50 किलोमीटर, वो भी खबर है, ये देखिए। और उन्हीं का आज प्रोटेस्ट था जंतर मंतर पर, वो वीडियो भी देखिएगा। बेरोजगारी के खिलाफ जंतर मंतर पर प्रोटेस्ट पर प्रोटेस्ट था। और ये हैं भीम आर्मी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष मंजीत सिंह नौटियाल, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। तो भीम आर्मी के लोग हर जगह अपना उपस्थिति दर्ज करा रहे हैं, तो ये बहुत ज़रूरी है। और इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है। ये खबर देखिए, अमरावती में, अमरावती में हजारों S C S T O B C minority बहुजनों की घर वापसी हुई है और उन्होंने धम्म की दीक्षा ली है। उस धम्म की दीक्षा ली है जिसमें भारत सोने की चिड़िया था, जो सम्राट अशोक का धम्म था। जब भारत में तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला जैसी सत्रह यूनिवर्सिटियां थी, पता कीजिए उसको किसने जलाया, किसने बर्बाद किया। आप धरती के नीचे जैसी खोदेंगे तो सिर्फ आपको बुद्ध मिलेंगे। वो कौन लोग हैं जो कहते हैं कि हमारा प्राचीन धर्म है, वो आप समझने की कोशिश कीजिए। और ये स्वरा भास्कर का एक ट्वीट है, ये देखिए, ये है वो वीडियो, गाजीपुर का एक वीडियो है, पता चल गया है मस्जिद पर इन भगवा आतंकियों ने, मैं फिर कह रहा हूं इसको सिर्फ हिंदू कह के मुसलमान खारिज न करे, ये हिंदू नहीं है, ये बीजेपी के आतंकी हैं, ये बीजेपी आरएसएस के समर्थक हैं, इनको हिंदू ना कहिए, हिंदू तो सपा बसपा के भी समर्थक होते हैं। और ये देखिए हिम्मत सिंह गुर्जर की एक ट्वीट देखिए, कांग्रेस और बीजेपी में कितनी दोस्ती है। राजस्थान के पाली जिले की एक ही दिन की दो खबरें, एक तरफ तो एक शेड्यूल कास्ट परिवार की न्याय मांगने पर धारा 144 लगा दी जाती है, लेकिन संघियों के पथ संचलन के लिए कोई धारा 144 नहीं होती है। बस इसी तरह प्रशासनिक अधिकारी लगे रहे तो कांग्रेस अपने कोर वोट बैंक को भी अपने से दूर कर सकती है। यहाँ राहुल गांधी, प्रियंका गांधी और सोनिया गांधी इतनी मैराथन बैठक कर रहे कि हार क्यों रहे हैं, लेकिन इनको पता ही नहीं कि इनका वोटर जा रहा है। सोचिए, मनमोहन सिंह की पहली दौर के बाद दूसरे दौर में कांग्रेस जीती, ओबीसी के लोगों ने वोट दिया क्योंकि मनमोहन सिंह ने, मनमोहन सिंह के पहले सरकार में अर्जुन सिंह थे, उन्होंने आरक्षण लागू किया ओबीसी के लिए। कपिल सिब्बल ने ब्राह्मण ने हटवा दिया। बीजेपी की सरकार धड़ाम हो गई क्योंकि दूसरी बार कपिल सिब्बल शिक्षा मंत्री बने और उन्होंने नीट और तमाम तरह की चीजें लागू कर दी और ओबीसी उनसे कट गया। अब तो शेड्यूल कास्ट के लोग भी कट रहे हैं, तो कांग्रेस का अभी बीड़ा गर्क होगा। ये है दलित बलिया के डीएम जिन्होंने पत्रकार को गिरफ्तार कर लिया था, वो पत्रकार का साफ साफ कहना है कि वो सच के लिए शहीद भी हो जाएंगे। काश बहुजन समाज के लोग सीख लेते। सोचिए, पत्रकारों ने खबर छापी, पेपर लिखी तो उन्हीं को गिरफ्तार कर लिया गया। तो ये ये सबसे बड़ी खबर है। और ये देखिए कि गृह मंत्री पी चिदम्बरम, पता है कांग्रेस के बुरा हाल में सबसे बड़ा हाथ पी चिदम्बरम का है।
अमित शाह को इन्होंने टांगा नहीं और इन्होंने आदिवासियों पर ग्रीन हंट चलवाया। ओबीसी दूर हुआ कांग्रेस से क्योंकि ओबीसी का आरक्षण खत्म करवाया, अर्जुन सिंह ने लागू किया था, उनको मंत्रिमंडल से हटा दिया और सिब्बल ने सारे ओबीसी के बच्चों के भविष्य बर्बाद कर दिए। आदिवासियों पर सिब्बल ये, ये चिदम्बरम ने ग्रीन हंट चलवाया। तो इसलिए दिलीप मंडल लिखते हैं, भारत के सबसे बड़े बहुजन पत्रकार, सबसे तेज तरार पत्रकार, जब तुम्हारी सरकार थी तुमने मुझे नब्बे दिन जेल में सराया, बेइज्जत खूब किया, लेकिन मामला अधूरा छोड़ दिया। हमारी सरकार ने तुम्हें एक सौ पाँच दिन जेल में रखा, पंद्रह दिन ब्याज के अलग से। अब हिसाब बराबर, अब हम दोनों भाई भाई, ठीक है। आज संसद भवन में अमित शाह और चिदम्बरम, सोचिए ये लोग जेल में रखे, एक आदिवासी अभी विधायक हैं झारखंड के, उन पर आरोप लगा दिया गया कि आपके पास आय से अधिक संपत्ति है और आप चोर हैं। वो कह रहे हैं कि भैया जो सर, जो सीबीआई की कोर्ट कह रही कि एक सौ बीघा जमीन है, वो मुझे प्लॉट का पेपर दे, और दिल्ली में जो फ्लैट है मुझे उसकी चाबी दे। तो शेड्यूल कास्ट के लोग छह लाख रुपए के चक्कर में भी तीन साल जेल जा सकते हैं। भारत का व्यापार घाटा सत्तासी दशमलव पांच फीसदी बढ़ गया है। ये मैं नहीं कह रहा हूं भैया, अभिनव पांडे कह रहे हैं, द लल्लन टॉप वाले, इनको जेल में डालिए। दूसरे देशों को बेचा और उनसे जो खरीदा उसके बीच के अंतर को व्यापार घाटा कहते हैं। दो हज़ार इक्कीस बाईस में व्यापार घाटा एक सौ बिरानवे अरब डॉलर हो गया है, जो पिछले साल एक सौ दो अरब डॉलर था। आत्मनिर्भर की राह में घाटे की कांटे बिछे हैं, कैसे हटेंगे। और ये देखिए दिलीप मंडल कहते हैं, आप लोग को ये भ्रम था कि ये सिर्फ मुसलमान के निशाने पर है। आरएसएस का एकमात्र उद्देश्य हिंदू समाज में वर्ण श्रेष्ठता कायम करके मनुस्मृति का सत्ता कायम करना है। मुसलमान का विरोध तो सिर्फ हिंदुओं के आपसी अंतर्विरोध को छुपाने के लिए, वरना आरएसएस को मुसलमानों से क्या मतलब है। सवर्ण मुसलमान और सवर्ण हिंदू दोनों एक ही हैं। मध्य प्रदेश के शाजापुर जिले के भीम आर्मी कार्यकर्ता सुरेश कुमार उर्फ राका भाई पर झूठे मुकदमे दर्ज कर जातिवाद का शिकार कर जेसीबी से घर बेघर कर दिया गया है। जातिवादी व्यवस्था चरम सीमा पर है, ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। चौहान शिवराज विनय रतन ने ट्वीट किया है। अब ये अब धीरे धीरे आपकी बारी आएगी। सोचिए, कल गोरखपुर में दराती के साथ मुर्तुजा पकड़ा गया, वह आतंकवादी है। आज ए के सैंतालीस के साथ शामली में अनिल उर्फ पिंटू पकड़ा गया, वह बदमाश है। और दलित होता तो उग्रवादी होता, नक्सलवादी होता। ये स्थिति है इस देश में। कल एक युवक मतलब धारदार हथियार लेके गोरखपुर के गोरखपुर चला गया तो उसको आतंकवादी जेल में बंद, चलिए सजा दीजिए। लेकिन ये हजारों हुड़दंगी जो तलवार लेके घूमते रहते हैं और जय श्री राम के नारे लगाते हैं, उनको क्या कहेंगे? ये सवाल पूछने वाला कोई नहीं। और देखिए, चौबेपुर में लेखपाल को नहीं मिली घूस तो बुलडोजर से गिरा दिया शेड्यूल कास्ट का घर। ये ये स्थिति है, लखनऊ की खबर है ये। जो लोग बुलडोजर बाबा को फेवर कर रहे हैं उनको सोचिए। और देवा गुर्जर देवा गुर्जर की हत्या हो गई है। ये सोचिए, भाई देवा गुर्जर की दुखद दुखद खबर सुनकर विचलित हूँ। यह क्षण बेहद दुखद और असहनीय। हमने अपना भाई खो दिया। राजस्थान में सरकार नाम का कोई औचित्य नहीं, अब सरकार में गुर्जरों की हत्या हो रही है। ये देखिए रघुनाथ महतो हैं ये, इनको पहचान लीजिए बहुजनों। स्वतंत्रता सेनानी, सबसे पहले स्वतंत्रता सेनानी स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी थी अंग्रेजों के खिलाफ। रघुनाथ महतो के नेतृत्व में ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ जल जंगल जमीन के बचाव तथा शोषण मुक्ति के लिए सत्रह सौ उनहत्तर में लड़ाई हुई थी। उसके बाद ही बाकी लड़ाइयां शुरू हुई है, वो डिटेल भी बताऊंगा। और भीम आर्मी के कार्यकर्ता सुरेश राका का आरोप है कि उन्हें और उनके परिवार को सिर्फ इसलिए परेशान किया जा रहा है क्योंकि वो जातिवाद के खिलाफ आवाज उठाते हैं। तो ये शेड्यूल कास्ट का घर तोड़ दिया गया आप लोग को। और ये देखिए ओबीसी शिक्षक भर्ती राजस्थान मध्य प्रदेश में मतलब एक सप्ताह से ज़्यादा ऊपर से ओबीसी के लोग धरने पर बैठे हुए हैं, लेकिन कोई सुनने वाला नहीं, आपके पास टीवी अखबार नहीं है, कोई खबर नहीं है। और आ, जेटली की, और ये देखिए ये तस्वीरें वायरल हो रही है। आज जगजीवन बाबू को लोग याद कर रहे हैं और tribute to Babu Jagjivan Ram in आज जगजीवन बाबू की जयंती है। प्रधानमंत्री मोदी ने मान लिए उनको माल्यार्पण करना उचित नहीं समझा, तो कम से कम पुराना फोटो तो ट्वीट नहीं करते। जेटली जी को उन्होंने जिंदा कर दिया है, ये भी खबर है। और ये देखिए ये तस्वीर उत्कर्ष सिंह जो कि पत्रकार उन्होंने तंज किया है, कई फोटो खींचने वाले के वो बलिया के डीएमएसपी जेल न भेजे। ये ओबीसी समाज के बुजुर्ग हैं, अपनी पत्नी को ले गए थे इस तरह से अस्पताल। इनके बारे में खबर है कि पत्नी इनकी एक्सपायर कर गई। जब इनको अस्पताल से शव लाना था तो एम्बुलेंस वाले ने इनसे ग्यारह हजार रुपये, ग्यारह सौ रुपये लिए। ये जाकिर सिर्फ बीजेपी शासित प्रदेशों में नहीं बल्कि कांग्रेस शासित प्रदेशों में मुस्लिमों पर हमले बढ़ गए। ये राजस्थान की तस्वीर है। अब बताइए ये कांग्रेस की सरकार है, वहाँ कोई कार्रवाई नहीं। ये तस्वीरें आज वायरल हो रही है इंडियन एक्सप्रेस की। देखिए किस तरह से विधानसभा में बीजेपी के विधायक सो रहे हैं। और एक सबसे बड़ी खबर आपको बता रहा हूं, all is not well with BJP top leadership. एक बड़ी खबर आई है जो अखबार क्लेम सीनियर लोकमत के हिसाब से, लोकमत टाइम्स के हिसाब से, अमित शाह और मोदी में छत्तीस का आंकड़ा है। राजनाथ सिंह बहुत नाराज हैं, उनके बेटे को जिस तरह से हाशिए पर डाला गया, मंत्री नहीं बनाया गया, जबकि काफी वोटों से जीते थे। उसके बाद राजनाथ सिंह और प्रधानमंत्री में तो पहले से ही छत्तीस का आंकड़ा है। अब सवाल है कि अमित शाह के बीच भी छत्तीस का आंकड़ा है। अमित शाह ने तो एक बार प्रधानमंत्री को यहाँ तक धमकी दे दी कि मेरे साथ दो सौ बावन सांसद हैं, अगर तुम मुझे कुछ भी करोगे तो सरकार गिरा देंगे। मैं ये सरकार चलने दे रहा हूँ सिर्फ आइडियोलॉजी की वजह से। सोचिए जेटली नहीं रहे, सुषमा नहीं रही, मुंडे नहीं रहे, अनंत सिंह नहीं रहे, सारे बड़े नेता जो जावड़ेकर को साइड कर दिया गया, बिहार वाले रविशंकर प्रसाद का पत्ता काट दिया गया। जो भी पॉलिटिकल लीडरशिप बची हुई थी, जिनको जो जिनमें डेमोक्रेटिक स्पिरिट था, वो अब बीजेपी में नहीं है। बीजेपी में सिर्फ और सिर्फ डिक्टेटरशिप चल रहा है। तो ये बड़ी खबर है। और इसलिए दिलीप मंडल लिखते हैं कि प्रधानमंत्री को इतनी पुरानी फोटो चिपने में आपको लज्जा नहीं आती? सुबह चले जाते बाबू जगजीवन राम स्मारक, दिल्ली में ही तो है। नहीं गए तो बाबू जगजीवन राम की फोटो लगा देते। हर बात पर अपनी फोटो लगाने का लालच क्यों है? एक तो बीजेपी के नेता ने खुलासा किया है कि प्रधानमंत्री ये नहीं देखते कि कौन मेरी तारीफ कर रहा है, ये भी देखते हैं कि कौन कितनी बार ताली बजाया और उसका एक्सप्रेशन क्या है। तो ये देश डिक्टेटरशिप की तरफ बढ़ गया है और ये लोग लगातार कह रहे हैं। तो इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia. ये सब खबरें आपको किसी टीवी अखबार में नहीं मिलेगा। आ, ये खबर जो चलाएगा वो जेल जाएगा। और ये देखिए भोपाल में ओबीसी का एक मासूम बच्चा अपने पेरेंट्स की नौकरी के लिए किस तरह से प्रदर्शन कर रहा है, सोचिए इसको कोई खबर में दिखाएगा। और यह अचूक संघर्ष, निभाइए शेर पालने का फर्ज, पीएम मोदी ने लाद दिया पर करोड़ों का कर्ज। अगर बहुजन पत्रकार होगा तो इसी तरह से खबरें दिखाता आपको। और नहीं मिली एम्बुलेंस, ठेले के ठेले पर पत्नी को ले गया अस्पताल, बलिया में सबके लिए ग्यारह सौ रुपये दिए। इस देश के जितने सरकारी अस्पताल हैं उसमें S C S T O B C minority के लोग लाचार बेबस सड़कों पर इलाज कराने के लिए मजबूर हैं। नहीं भरोसा है तो अस्पतालों का सर्वे कर लीजिए। मैं खुद पिछले एक महीने से अस्पताल के चक्कर लगा रहा हूँ। जल्दी ही मैं अगर अस्पताल से छुट्टी मिल गई मुझे तो मैं अस्पतालों पर एक सीरीज शुरू करूंगा कि कौन लोग हैं जो अस्पताल में रोज तड़प तड़प कर मरते हैं। और घर बैठे बिजली बिल वसूलना पड़ा महंगा, बिजली विभाग ने अभिजात अभि, अभिजीत तिवारी का कॉन्ट्रैक्ट रद्द किया। सोचिए, एक तिवारी जी थे, वो बिजली पेट्रोल महंगा हुआ तो घोड़ा से बिल वसूलते थे। इस सरकार को लगा कि हमारा विरोध है, उसको हटा दिया। बाकी जातियों को ब्राह्मण से सीखना चाहिए, यही जाति है जो अपने नाम में खुद जी लगा लेती है। एक फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। ये जो पुलिसकर्मी है, इनका नाम है शर्मा जी का बेटा सिर्फ चौके छौके नहीं लगाता, लोगों की जान भी बचाता है। शर्मा जी के इस बेटे की बात ही निराली है। बाकी राजस्थान सरकार और उसके मुखिया अशोक गहलोत, सोचिए हर्षवर्धन त्रिपाठी है, ये पुलिसकर्मी है, इन्होंने बहादुरी का काम किया, इनके नाम के आगे जी लगा रहा है ये सर हर्षवर्धन त्रिपाठी, लेकिन अशोक गहलोत को अशोक गहलोत जी नहीं कह रहा है। तो ये S C S T O B C minority को अपने नाम के आगे खुद ही जी लगाना पड़ेगा। और ये है वो खबर, देखिए किसी मुगालते सीबीआई बताए दिल्ली में फ्लैट एवं सौ एकड़ जमीन कहाँ है बंधु। ये वो विधायक हैं जिनको सौ करोड़ आय से अधिक संपत्ति के मामले में सजा हुई है। ये कह रहे हैं कि कहाँ है वो संपत्ति मुझे बताइए। और सैकड़ों सनातनी भाई तलवार फरसा बल्लम लेकर जय श्री राम का नारा लगा रहे हैं। लोग पूछ रहे हैं कि इनको क्या कहेंगे, ये आतंकवादी नहीं है? मुसलमान अब अगर कुछ कर दे तो आतंकवादी, और अगर भगवा समर्थक, आरएसएस समर्थक, बीजेपी समर्थक कुछ करे तो वो राष्ट्र प्रेम। ये S C S T OBC को समझना पड़ेगा, नहीं तो आपके घर पर बुलडोजर चल रहा है। आपकी प्रतिक्रिया क्या, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।